नमस्कार। बहुत से जने कहते हैं सर हम कोई लक्ष्य लेते हैं लेकिन हम हमारा लक्ष्य पूरा नहीं होता है। हम अब लक्ष्य लेते लेते थक गए हैं, अब तो बस हमें कोई लक्ष्य लेना ही नहीं है, जैसी कट रही है वैसी हमारी कटती रहेगी। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कोई लक्ष्य लेते हैं लेकिन लक्ष्य वो पूरा नहीं कर पाते। आखिर क्या कारण है कि आप लक्ष्य पूरा नहीं कर पा रहे? आप बार बार लक्ष्य ले रहे और, और उस लक्ष्य के पास में आप पहुंच नहीं पा रहे। Why, what is the reason behind this? आपको भी नहीं पता। अगर आप कोई लक्ष्य ले रहे हो ना और उस लक्ष्य का आप नहीं पहुंच पा रहे हो ना, तो सबसे पहले तो ये ध्यान रखें। बहुत से लोग क्या करते हैं, लक्ष्य के पास पहुंचने से पहले ही रुक जाते हैं। शुरू में तो कोई लक्ष्य लेंगे और अच्छी मेहनत करेंगे और अच्छा पैशन, एक ऑब्सेशन अपने मन में रखेंगे और रोज उत्साह के साथ में वर्क करेंगे, हार्ड वर्क करेंगे, इंटेलिजेंस के साथ में काम करेंगे, दिमाग लगाएंगे और अपना हर तरह से हंड्रेड परसेंट वो लक्ष्य के प्रति देंगे। लेकिन जब जैसे जैसे समय गुजरता जाएगा ना, वो लक्ष्य अगर उनको पार नहीं पाएगा, अगर वो पा नहीं पाएंगे ना, तो एक मन में हताशा, एक निराशा छाएगी। और फिर जब थोड़ा टाइम हो जाएगा ना, फिर भी उनको लक्ष्य नहीं मिलेगा ना, तो उस लक्ष्य को छोड़ देंगे। यही सबसे बड़ी गलती होती है। लक्ष्य अगर आपको पाना है तो सबसे पहले तो लक्ष्य को पाने से पहले लक्ष्य को छोड़िए मत। धैर्य के साथ में काम करते रहिए। अगर आप में धैर्य नहीं है, अगर आप में धीरज नहीं है, तो ध्यान रखना आप ये लक्ष्य तो क्या, आप जीवन का कोई सा भी लक्ष्य पूरा नहीं कर पाओगे। धीरज तो हर क्षेत्र में आपको रखना होगा। आप क्या चाहते हो, मैं कोई भी कार्य करूं और तुरंत वो कार्य हो जाए? कोई भी इंसान सक्सेस होता है ना, तो उसके पीछे वर्षों की मेहनत होती है। मैं एक साल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं वर्षों की बात करता हूं। वर्षों की मेहनत होती है और आप साल दो साल में रिजल्ट चाहते हो किसी भी फील्ड में। अरे यार मुझे रिजल्ट नहीं मिल रहा है, साल भर तो काम हुआ नहीं है। आज के युवा की सबसे बड़ी दिक्कत यही है, तुरंत रिजल्ट चाहिए और तुरंत रिजल्ट के चक्कर में वो अपना करियर बर्बाद कर रहे हैं, वो अपने करियर पे सही मेहनत नहीं कर रहे हैं और बस उनका करियर स्पॉइल हो रहा है। तो ध्यान रखना कि धीरज और समय से पहले लक्ष्य को छोड़ना मत। टाइम लगे लेकिन लगने देना, लेकिन लक्ष्य को अचीव जरूर करना।
सेकंड, छोटी छोटी दिक्कतों को बड़ी बनाना। आपने कोई लक्ष्य लिया है तो बहुत से क्या करते हैं, दिक्कत तो छोटी सी होती है लेकिन दिमाग में भर देते हैं, बस दिमाग में हवा बना देते हैं, अरे यार ये काम मेरे से नहीं होगा, बस फिर वो काम आपसे नहीं होगा तो फिर वो आपका लक्ष्य है वो भी आपसे दूर हो जाएगा। एक बात ध्यान रखना, लक्ष्य के राह में कितनी भी बड़ी डिफिकल्टी क्यों नहीं आए, कितनी भी बड़ी बाधा क्यों ना आए, तो उसे छोटी समझे, उसे अपने मन में एक बात रखे, ये ये तो मैं पूरी कर लूँगा, हाँ थोड़ी मुश्किल आएगी, थोड़ी ट्रबल आएगी, लेकिन मैं इसको पूरी कर लूँगा, इस बातों को अपने रास्ते से हटा दूंगा। मन में एक विश्वास रखें, मन में एक फेथ रखें। अगर आप विश्वास रखेंगे, फेथ रखेंगे, तो वह मुश्किल आपसे दूर हो जाएगी। लेकिन बहुत से क्या करते हैं, छोटी छोटी मुश्किलों को, छोटी छोटी दिक्कतों को बड़ी बना देते हैं, अरे यार ये काम मेरे से नहीं होगा, यार ये मेरे से हो ही नहीं सकता है, बस ये करते ही आपका लक्ष्य आपसे दूर होते जाता है। अगर आपको आपके लक्ष्य से दूर होने से बचाना है ना, तो छोटी छोटी दिक्कतों से डरना मत, छोटी छोटी दिक्कतों को कभी बड़ा मत बनाना। जिस दिन आपने छोटी दिक्कतों को बड़ी बना दिया ना, उस दिन आपका लक्ष्य आपसे इतना दूर चला जाएगा कि आप कभी उसे वापस हासिल नहीं कर पाओगे। थर्ड, सबको खुश करने की चाहत। आपने कोई लक्ष्य लिया है तो आप क्या देखते हो उस लक्ष्य, अरे यार उस जिस लक्ष्य में पाने को सब मेरे से खुश रहे, नो नेवर। ये इस दुनिया का सत्य सनातन है। आप कुछ भी कर रहे हो ना, सब आपसे खुश नहीं रहेंगे। कुछ न कुछ ऐसे लोग तो होंगे जो आपकी सफलता से जलेंगे, वो आपकी राह में रोड़े अटकाएंगे। कुछ लोग ऐसे होंगे जो आपसे बार बार नाराज होंगे। तो आप उन सबको खुश रखने के चक्कर में आप अपने लक्ष्य से दूर मत हो जाना। यह बात फैक्ट रखना कि कुछ न कुछ लोग तो मुझसे नाराज होंगे, कुछ न कुछ लोग तो मुझसे दुखी होंगे, मैं सबको खुश नहीं रख सकता हूं। अपने लक्ष्य को पाने के लिए आगे बढ़ते रहना। जो आपसे दुखी हो, जो आपसे जले हो, जलते हो, उनको जलने देना, उनको खुश रख, रखने के चक्कर में मत रखना। अगर आप उन सबको खुश रखोगे ना, तो आप अपने लक्ष्य को कभी नहीं पा पाओगे, क्योंकि आपका टाइम तो उनको मनाने में ही चला जाएगा, आपका टाइम तो उसमें ही वेस्ट हो जाएगा। तो ये तीन बातें अवश्य ध्यान रखना। ये तीन बातें आपको आपके लक्ष्य से दूर करती हैं। इनको अपने दिमाग से, अपने मन से आज ही हटा देना।